आप और मैं ना बिल्कुल एक जैसे हूब हूब वैसे मेरी दादी का ना एक टापू था छोटा सा टापू टापू समझते हैं ना आइलेंट ऐसा कुछ शांदार आलीशान टाइप का नहीं था लेकिन मेरे लिए तो जन्नत था सच मुझे आदे हर गर्मियों के चुट्टी में हम लोग वह जाते थे गुमने एक दफा ना जैसे टापू पहुंचे तो देखा कि हर जबा सिर्फ चुहे ही चुहे ही चुहे मैं घबरागे चोटा भी था दादी से पूछा तो दादी ने बताया कि मच्छवारों के नाओं में ये सारे आ रहे थे और फिर सीधा पेड़ पे नारियल चुपने के लिए अवे टापू से इतने सारी चुहे भगाए तो कैसे तब जागे दादी ने मुझे बताया और दिखाया भी ड्रम होता ना ड्रम ये बड़ा एक ड्रम सीधा गार दिया जमीन के अंदर उसके उपर धककन ऐसे लटकाया और चारे चारे के तौर पे नारियल के छोटी छोटी टुकडे बस ऐसे धककन पर रखती है फिर क्या चुहा नारिल खाने आता डगकन डगमगाता और टक सीधा ड्रम के अंतर इसी तरह टापू का हर एक चुहा ड्रम में पास क्या लेकिन फिर आया मेन सवा अब ड्रम का करे क्या जला दे समंदर में फेकते बस पड़े रहने दे चुहो की भूख ना महुत जाला होती है यही भूख बढ़ने लगी उनकी खुराक मटाने यह सारे चुहे एक एक करके एक दूसरे को खाने लगे तब तक जब तक ड्रम में सिर्फ खोन मास और दो चुहे बागी थे और अब आया ये सवाब इन दोनों का क्या करें मार दे इन्हें छोड़ दिया पेड़ों के सामने क्योंकि अब ये चुहे न और नारियल नहीं खाते अब ये चुहे सिर्फ चुहे खाते हैं इनकी प्रवर्यती बदल गई बिलकुल हमारी थरह खूब हूँ बिलकुल हमारी खाते हैं